नमस्कार खबर समेशोगत में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके सातंग के तावर आई अब खबरी दिक्तित स्टार से दीपक राठोर के रूप में की गई पुलिस सूत्रों के अनुसार आरोपी दीपक राठोर के मृतिका पूजा से एक तरफा प्रेम प्रसंग की बात सामने आई हैं और लड़की की कहीं और सगाई भी हो चुकी थी और इनके पारिवारिक विवाद भी 2020 से चल रहे था इसे में लड़की ने आरोपी यूवक दीपक के खिलाफ थाने में रिपोर्ट भी दर्च कराई थी वहीं आरोपी यूवक दीपक ने भी लड़की की मा वा भाई के खिलाफ प्रकरन दर्च कराया था पुलिस प्लोपी युवक ने उस पर ताबर तोर तीन गोलियां चलाई जिससे मौके पर ही लड़की की मौत होगी जिसके बाद पुलिस ने कारवाई करती हुआ आरोपी युवक की तलाश शुरू कर दिये इधर नगरपाली का आमला आरोपी युवक दीपक के घर को जमीद बाली का आमला भी मौझूद रहा वहीं अडिशनल स्पी देवेंदर पाठीदा ने जानकाली देते हुए बताया कि आरोपी की लगातार चार्टी में तलाश कर रही है और गिरफतारी की प्रयास किये जा रहे है वहीं इस मामले को गंभीरता से लेते हुए जिला प्लले चोहान नामक बाली का की गुली मार कर हत्या हुई है पुलिस के द्वारा प्रारेमिक जाज में ये पता कर लिया कि ये घटना करम दीपक राठोर जो की ब्रह्मा कुंड के निवाशी था उसके द्वारा किया गया है पुलिस के द्वारा शिग रही इसके अंदर उसको पंजिबद किया गया है और पुलिस के द्वारा इसके कारणों में पता चला तो यह समझ में आया कि एक तरफा प्यार शेड़कानी और परिशान करने का मामला है क्योंकि इसमें जो मृतिका है उसकी ओर से पुर्व में भी 354 का एफाय दौजार बीस में पंजिबद कराया ग कहीं ने गई बच्ची की शगाई होने की भी बात संग्यान में आई गये इन सब कारणों के चलते उसके द्वारा गोली बार कर हत्या की गये पुलिस की लगातार चार टीमें उसको गरफतारी के सगन प्रियास कर रही है इस गटनागरम को देखते हुए पुलिस अदिक्ष की द्वस्त करकरने की गरवई जारी भी है चुकि बहुत ही गंभेर किसम का प्रकरण है इस प्रकरण में गिरफतारी के लिए लगाता टीमें लगवी शिग रही इसकी गिरफतारी कर ली जाएगी और यह जितने भी ऐसे प्रकरण के अंदर और भी इसको किसी ने प्रश्र से निर्मित मकान है जिसको अभी राजस्व नगरपाली का एवं पुलिस द्वारा संयुक तुरुप से कारेवाई कर जे सीवी द्वारा तोड़ा गया है इसका लगबग एरिया 800 वर्ग फीट है बिल्कुल उसमें विदिवत कारेवाई की जा रही है धार से खबर समय जगत के लिए अलताफ खान की रपोर्ट